Hello everyone, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप सभी लोगों के डिमांड पे आज से हम लोग अपनी क्लासेस शुरू कर रहे हैं। आपको बता दें कि अगर आपने सिलेबस वीडियो नहीं देखा है अपने कोर्स का, अपने semester का, तो वो मैंने पहले ही बहुत डिटेल में डिस्कस कराया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले उसको देख लें। एक बार मैं अगर उन स्टूडेंट्स के लिए भी ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि एक बार पहले वो जान लें सभी लोगों के लिए कि हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं। पहले कि ये आपके फर्स्ट semester का पेपर फर्स्ट है, ये पेपर फर्स्ट है जिसका नाम जो है आप देख सकते हैं, इसका नाम है बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, जिसको इंग्लिश में child development and learning process के नाम से जानते हैं। इसमें एक चीज़ और बता दें, ये सिर्फ deled या बीटीसी के ही बच्चों के लिए नहीं होगी क्लासेस, ये उन स्टूडेंट्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट है जो लोग कहीं से बीएड कर रहे हैं या करने जा रहे हैं, वहाँ भी एक पेपर इससे जरूर मिलेगा, लर्निंग प्रोसेस से मिलेगा, वो भले किसी और semester में मिले, ये ध्यान रखिएगा। बाल विकास में हमें क्या पढ़ना है, इसमें मेनली हमें तीन चैप्टर पढ़ना है। फर्स्ट चैप्टर जो होगा वो बाल विकास से होगा। बाल विकास में आप देख सकते हैं कि विकास का अर्थ, आवश्यकताएं बाल विकास का, फिर बाल विकास की आवश्यकताएं, अवस्थाएं, फिर उसके बाद शारीरिक विकास, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, ये इसके प्रकार हो जाते हैं। फिर व्यक्तित्व तो पढ़ना है, पर्सनालिटी क्या होती है, पर्सनालिटी का टेस्ट कैसे होता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे पढ़ाऊंगा। अभी तो अब अब तो आप लोगों से लंबे समय तक क्लासेस चलेंगी, लंबे समय तक हम लोग जुड़े रहेंगे। हेरिडिटी, वंशानुक्रम क्या है, जिसमें आप कहते हैं कि जेनेटिक्स जो क्वालिटीज आती हैं। फिर अधिगम सीखेंगे कि लर्निंग क्या होती है। और थर्ड जो चैप्टर होगा वो होगा मोटिवेशन, अभिप्रेरणा या अभिप्रेरण से। तो ये तीन चैप्टर है। आज हम लोग अपने इस सेशन में फर्स्ट चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं और इस चैप्टर का नाम जो है मैंने आपको बता दिया है। फिर से आप देख सकते हैं कि इसका नाम है child development meaning need and scope. इसका पहला ये टॉपिक है, ये आप ध्यान रखें। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो ऑब्जेक्टिव भी आते हैं और सब्जेक्टिव भी आते हैं। कैसे, इससे क्या होगा कि अगर आप पहले से जानते रहेंगे, मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को किसी क्लास में एक बार पेपर ही दिखा दूं, तो आप उसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन करेंगे, ये ज़्यादा बेटर होगा। ये क्लासेस मैं आपको एक बार क्विक प्रीव्यू दिखा दे रहा हूँ कि आज की क्लासेस में हम लोग किन किन चीज़ों को पढ़ने वाले हैं, किन किन चीज़ों को कवर करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी। मैंने बहुत सी चीज़ें इसमें ऐड की हैं, कराई हैं। साथ ही साथ ये क्लासेस बाइलिंगुअल होंगी। मैं बता दूं, आप मैक्सिमम स्टूडेंट्स तो हिंदी में ही पढ़ेंगे और हिंदी में एग्जाम देंगे, लेकिन अगर आप उसकी इंग्लिश को जानते रहेंगे तो ये ज़्यादा बेटर होगा आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए, चाहे वो यूपी टेट हो, सी टेट हो या कोई गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम हो टीचिंग से रिलेटेड, उनके लिए।
आपको यहाँ कुछ चीजें जो एक सक, देख सकते हैं कि पूरा डिस्क्रिप्टिव है, उसको हम लोग शुरू कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको ये notes जो होगा, सबसे पहले बहुत से स्टूडेंट्स के दिमाग में ये होगा सर notes कैसे देंगे, तो उसको भी जल्द ही आप लोगों के लिए एक ग्रुप बनाया जाएगा। वो प्राइवेट ग्रुप होगा जिसमें सिर्फ आप ही लोग ऐड होंगे और उसमें जो भी क्लासेस जाएंगी उतने पी डी एफ आप लोगों को डेली बेसिस पे या वीकली बेसिस पे आप लोगों को प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो यहाँ आपको समझना है मेन, और आप चाहें स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए सबसे पहले बाल विकास क्या है। बाल विकास का मतलब चाइल्ड डेवलप। अब बहुत से स्टूडेंट्स पहली बार सुने होंगे इस वर्ड को तो उनको लगेगा बाल विकास है क्या। बाल विकास का मतलब है कि मनुष्य के विकास से, कि मनुष्य का विकास कैसे होता है। मनुष्य के विकास को हम लोग जो स्टार्टिंग का पोर्शन है, जो शुरुआती का पोर्शन है, उस पर ज्यादा फोकस रखते हैं और उसी को बाल विकास या बचपन का मतलब आप कह सकते हैं कि जो बचपन से लेकर आप कह सकते हैं कि अठारह साल बीस साल तक की उम्र पे ज्यादा हम फोकस करते हैं, क्योंकि इस दौरान सबसे ज्यादा चेंजेस हर मनुष्य के शरीर में होते हैं, हर मनुष्य के सोच सोचने की क्षमता, वो सारी चीजों का विकास होता है, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो या और भी जो चीजें उसको समाज प्रभावित करता है उनसे वो सीखता है। देखिए विकास एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है। विकास जो है एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, मतलब यूनिवर्सल है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक जगह विकास होगा, हर जगह विकास होता है और विकास कभी रुकता नहीं। ये आगे अभी हम लोग पढ़ेंगे। जो संसार के प्रत्येक जीव में पाई जाती है, आप सभी लोग जानते हैं। विकास की ये प्रक्रिया गर्भ धारण से लेकर मृत्यु तक किसी न किसी रूप में चलती रहती है, जो कि ये सब्जेक्टिव पेपर होगा, इसलिए आप लोगों को ये भी लाइन याद करना होगा, ठीक है। इसकी गति कभी तीव्र या कभी मंद होती है या हो सकती है। ये आपको ये हो गई एक भूमिका की विकास क्या है। बाल विकास, तो बाल विकास दो शब्दों से मिलकर बना है, बाल धन विकास, तो विकास का अर्थ ये हो गया। अब देखिए मानव विकास का अध्ययन मानव विज्ञान की जिस शाखा में जिस शाखा के अंतर्गत किया जाता है उसे बाल मनोविज्ञान कहा जाता है। यहाँ इंपॉर्टेंट चीज है और ये डेफिनेशन भी हो जाएगी कि मानव विकास का अध्ययन जो है मनोविज्ञान साइकोलॉजी के जिस ब्रांच के अंतर्गत किया जाता है उसको बाल मनोविज्ञान कहते हैं। और बाल मनोविज्ञान को ही, परंतु अब इस शाखा जो बाल मनोविज्ञान है इसको बाल विकास के नाम से जाना जाता है। है क्या कि जैसे बाल अगर मनोविज्ञान कह देंगे तो सिर्फ साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट हमें पढ़ना होगा, मतलब उसका वही पक्ष जो मनोवैज्ञानिक पक्ष है सिर्फ उस पर हमें लगेगा फोकस। और जब हम बाल विकास कहते हैं तो इसमें सारे पक्ष उसके आ जाते हैं, उसके सामाजिक पक्ष आ जाएंगे, उसके संज्ञानात्मक पक्ष आ जाएंगे और भावात्मक पक्ष आ जाएंगे, उसके शारीरिक जो भौतिक पक्ष, मतलब सब सारे पक्ष आ जाते हैं। इसलिए बाल विकास ज्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि मनोविज्ञान की इस नवीन शाखा का विकास पिछले पचास वर्षों से में सर्वाधिक हुआ है, सबसे ज्यादा हुआ है। और वर्तमान समय में बाल विकास के अध्ययन अध्ययनों में मनोवैज्ञानिक की रुचि दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और क्योंकि इस दिशा में हुए अध्ययनों ने बालकों के जीवन में सुखी, समृद्धशाली, प्रशंसनीय बनाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। आप ये कह सकते हैं कि बाल विकास पे अभी बहुत सारी रिसर्च चल रही है और ये एक तरीके से नए सब्जेक्ट के तौर पे उभरा है जिसकी डिमांड एजुकेशनल फील्ड में सबसे ज्यादा है। अब हम लोग जानेंगे मीनिंग ऑफ Child Development. इसके मीनिंग अर्थ को जानेंगे कि बाल विकास का अर्थ क्या है। बाल विकास मनोविज्ञान की एक शाखा के रूप में विकसित हुआ। इसके अंतर्गत अब ये ध्यान देना है आपको कि बाल विकास का अर्थ क्या है, तो इसके अंतर्गत होता क्या है, पढ़ते क्या है, समझते क्या है। देखिए, इसके अंतर्गत बालकों के व्यवहार, स्थितियां, समस्याओं तथा उन सभी कारणों का अध्ययन किया जाता है जिनका प्रभाव बालक के व्यवहार पर पड़ता है। कहीं ना कहीं बाल विकास में हम सबसे ज्यादा फोकस जो करते हैं वो बालक के व्यवहार पे करते हैं, बालक के व्यवहारों के अध्ययन पे करते हैं, बालक के व्यवहारों में हो रहे परिवर्तन के अध्ययन को करते हैं। उसके बाद वर्तमान युग में अनेक सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक एवं आर्थिक कारण मानव तथा उसके परिवेश को प्रभावित कर रहे हैं। परिणाम स्वरूप बालक जो भावी समय की आधारशिला होती है वो भी प्रभावित होता है। तो आप सभी लोग पता है कि जैसे समाज बदलेगा तो वैसे जनरेशन बदलेगी, पीढ़ी बदलेगी, जैसा आप लोग कहते हैं, जानते हैं। तो उसी तरीके से इस सब्जेक्ट का और इस जो अध्ययन का सबसे ज्यादा फोकस यही होता है। यहाँ बालक का मतलब सिर्फ मेल मत समझिएगा, बालक का मतलब मेल फीमेल बोथ होंगे, ठीक है। अब देखिए इससे संबंधित परिभाषाएं हैं बाल विकास से संबंधित, तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तो आपको रटना ही पड़ेगा, याद ही करना पड़ेगा। क्रो और क्रो के अनुसार एक डेफिनेशन है, परिभाषा जो है कि बाल मनोविज्ञान वो विज्ञान अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भकाल से प्रारंभ से, गर्भकाल के मतलब गर्भधारण के समय से लेकर किशोरावस्था के प्रारंभिक अवस्था तक करता है। जैसा मैंने बताया कि आपके गर्भधारण से लेकर किशोरावस्था मतलब अठारह से बीस साल मैक्सिमम तक के अध्ययन को ही बाल मनोविज्ञान कहा जाता है। वहीं दूसरी डेफिनेशन जो है वो है आपके जेम्स ड्रेवर के अनुसार बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वो शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्व परिपक्वावस्था तक विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। देखिए अर्थ वही है, भाव जो है उसके वही है, बस शब्दों में थोड़ा सा इधर उधर है। इन्होंने परिपक्व अवस्था का नाम दे दिया है कि वो एकदम जन्म से लेकर उसके परिपक्व अवस्था तक के जो भी उसके व्यवहारों में परिवर्तन है, उसके सोच में परिवर्तन है, उसके कार्यशैली में परिवर्तन है, उन सभी के अध्ययन को मनो आपके मानव उन सभी मानव अध्ययन को बाल मनोविज्ञान कहा जाता है।
थॉमसन के शब्दों में आप देखेंगे यहाँ पे तो बाल मनोविज्ञान सभी को नई आ, सभी को एक नई दिशा में संकेत करता है। यदि उसे उचित रूप में समझा जा सके या उसके उचित समय पर उचित ढंग से विकास हो सके तो प्रत्येक बालक एक सफल व्यक्ति बन सकता है। थोड़ा सा ये जो है ये आप कह सकते हैं कि इन्होंने दर्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से डेफिनेशन है। तो आप लोग जो दो डेफिनेशन है ये Crow and Crow and James Drever की याद रखेंगे। हरलाक की डेफिनेशन देख लेते हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इनका नाम। थॉमसन का भी नाम इंपॉर्टेंट है, आगे उनके और भी डेफिनेशन जो आ, प्रभावी होंगी उसको हम लोग समझेंगे। आज बाल विकास के मुख्यतः बालक के रूप, व्यवहार, रुचियों और लक्ष्यों में होने वाले उन विशिष्ट परिवर्तनों की खोज पर बल दिया जाता है जो कि उसके एक विकासात्मक अवस्था से दूसरे विकासात्मक अवस्था में पदार्पण करते समय होता है। और बाल विकास में ये खोज करने का प्रयास किया जाता है कि ये परिवर्तन कब होते हैं और इसके कारण क्या है और ये वैयक्तिक है या सार्वभौमिक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और आपको बता दें इस पूरी क्लास का जो निचोड़ है वो इनकी डेफिनेशन में ही है। देखिए जैसा मैंने बताया कि बाल विकास में हम लोग बालक के व्यवहार, रुचियों, लक्ष्यों के उन विशिष्ट परिवर्तनों के खोज पर बल दिया जाता है कि जैसे बालकों में परिवर्तन कब आता है, वही अध्ययन है कि बालक किस अवस्था में बोलना सीख रहा है, कब पढ़ना सीख रहा है, किन अवस्थाओं में वो जो सामने की चीजें देख रहा है उनसे सबसे ज्यादा प्रेरित हो रहा है। उसके बाद विकासात्मक अवस्था से दूसरी विकासात्मक अवस्था, मान लीजिए कि वो जन्म से जब वो चल रहा था, जब वो पैदा हुआ, उसके बाद अब वो चलने लगा, तो इसके बीच में ढेर सारे अंतर आए। अब चलने के बाद वो दौड़ेगा, तो ये सारे जो अंतर आ रहा है इसका मतलब एक अवस्था से दूसरे अवस्था में पदार्पण डेब्यू कर रहा है वो, तो इसमें जो अंतर आ रहा है उसके अध्ययन को। और बाल विकास में ये खोज करने का भी प्रयास किया जाता है कि ये परिवर्तन कब होते हैं और इसके कारण क्या है। तो आप ये कहेंगे कि बाल विकास में हम परिवर्तन तो जानेंगे, परिवर्तन के कारण जानेंगे, परिवर्तन कब होता है ये जानेंगे, और प्रभावित कारण भी जानेंगे कि कौन कौन सी चीजें प्रभावित करेंगी तो पहले हो सकता है परिवर्तन, और किन किन चीजों के प्रभाव से ये परिवर्तन देर में होता है ये भी। और ये भी देखना है कि ये वैयक्तिक है या सार्वभौमिक है, मतलब हर व्यक्ति में अलग अलग होता है कि इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो यूनिवर्सल है। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल उदाहरण के तौर पे बताऊं, एक हम लोग उदाहरण ले लेते हैं। उदाहरण क्या होगा कि मान लीजिए कि ये सब में है कि आप एक निश्चित उम्र पे एक से दो वर्ष के बीच में आप चलना शुरू कर देते हैं, ठीक है, दो डेढ़ से दो, दो से तीन वर्ष के बीच में आप बोलना शुरू कर देते हैं, तो ये सार्वभौमिक है। ये इंडिया में भी कोई बच्चा अगर पैदा हो रहा है, अगर हम अगर हम इंडियंस भी उसी तरीके से ही डेवलप करेंगे जितना कोई यू एस ए में हो रहा हो या कोई इंग्लैंड में हो रहा हो, तो ये सार्वभौमिक प्रक्रिया है कि बच्चा जन्म लेकर धीरे धीरे चीजें सीखेगा।
अब व्यक्ति क्या है कि अब जो जिसकी फैमिली जिस बैकग्राउंड से होगी वो चीज़ें अडॉप्ट करेगा। मान लीजिए कि कोई इंग्लिश भाषी देश में, इंग्लिश भाषी राज्य में कोई बच्चा पैदा हुआ तो वो बचपन से इंग्लिश सीखेगा, हिंदी में हुआ तो हिंदी सीखेगा, अगर बंगाल में पैदा हुआ तो वो बंगाली सीखेगा। तो ये एक वैयक्तिक विकास होगा। वो जब कोई शब्द बोलेगा तो धीरे धीरे जो उसमें सुधार होगा वो उसकी भाषा के आधार पे होगा। वो अपने जो जहाँ पे रहेगा, जो जिस भौगोलिक क्षेत्र में रहेगा, उन चीज़ों से देखकर प्रभावित होगा। ये कहने का अर्थ यहाँ पे था। आगे की क्लास में हम लोग जो है अभी आवश्यकताओं के बारे में अगर आप देख लें, मैं सोच रहा हूँ कि एक क्लास छोटी रखते हैं थोड़ा, जिसकी लेंथ कम हो कि आपका इंटरेस्ट बने। अगली क्लास में हम लोग आवश्यकता और क्षेत्र को कवर कर लेंगे। तो I hope आपने देखा कि बाल विकास क्या है और बाल विकास का अर्थ क्या है, परिभाषाओं के आधार पर बाल विकास को कैसे समझा जाता है। तो एक बार मैं ओवरऑल आपको फिर से एक छोटा सा कंक्लूजन दे दूं कि ये बिल्कुल सिंपल है, बस आपको सुनना है और ध्यान देना है। आपको मैं गारंटी दे रहा हूँ, ये मेरा विश्वास और मेरी जिम्मेदारी है कि जब आप ये पढ़ के निकलेंगे तो आप टीचर बने या ना बने ये तो मैं नहीं गारंटी दे सकता हूँ, लेकिन आपकी जो थिंकिंग है वो जरूर टीचर्स की हो जाएगी और आप एक टीचर की तरह सोचने लग जाएंगे। हम सभी लोगों का मकसद होता है कि आज के समय में टीचर्स की संख्या बहुत है लेकिन अच्छे टीचर्स नहीं है। तो मेरा मेरी खासकर मेरी व्यक्तिगत कोशिश होगी कि आप लोगों को जितना भी मुझे आता है, जितना भी मैं समझ पाया हूँ अभी तक पढ़कर और इतनी पढ़ इतनी पढ़ाई के बाद, उतना कुछ आप लोगों को बता सकूँ। तो आशा करता हूँ मेरी ये क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye and take care.